दोस्तों, आज का हमारा वीडियो टॉपिक है Types of Electrical panel. ठीक है दोस्तों, आज हम जानेंगे कि हमारे जो Electrical panel कितने प्रकार के होते हैं। आज इस वीडियो में हम सारे पैनल्स के बारे में देखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। ये वीडियो देखने के बाद आप लोग को पैनल से जुड़े बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी।
तो जनरली
हमारा जो पैनल होते हैं Electrical में, ये हमारे दो टाइप्स के होते हैं। एक हमारा होता है HT, ठीक है दोस्तों, और एक हमारा होता है LT। HT मतलब क्या होता है दोस्तों, तो ये हमारा होता है हाई टेंशन। अगर आप हाई टेंशन की जगह पे हाई वोल्टेज भी बोलेंगे तो सेम होता है। ठीक है दोस्तों, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि हाई टेंशन है तो हाई वोल्टेज बोल दिए तो क्या गलत हो जाएगा, नहीं। LT का मतलब होता है लो टेंशन। ठीक है दोस्तों, ये हमारी दो तरह के पैनल्स होते हैं। ठीक है, HT का मतलब क्या होता है दोस्तों, जो हमारी 11 केवी, 33 केवी, 66 केवी, ये जो हमारी जितनी भी वोल्टेज आती हैं जो 11 केवी के ऊपर की होती है, वो सब हमारी HT level की वोल्टेज होती है और HT panel होता है। ठीक है दोस्तों, अब हमारा LT panel क्या होता है, तो ये जो हमारी 440 वोल्ट, 250 वोल्ट, ये सब जो हमारी वोल्टेज होती है ये हमारी LT voltage होती है और LT में आती है। अब जो हमारा होता है दोस्तों, LT में भी बहुत सारे पैनल्स होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम लोग एक एक करके क्लियर करते चलते हैं। जैसे कि हमारा Pcc panel, Pcc panel, mcc panel, AMF panel, apfc panel, dg synchronous panel. ठीक है दोस्तों, ये पीसीसी का मतलब क्या होता है, पीसीसी का मतलब ये हमारा है पावर कंट्रोल सेंटर पैनल। ठीक है दोस्तों, एमसीसी का मतलब है ये हमारा होता है मोटर कंट्रोल सेंटर। कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों। ठीक है, एएमएफ का है ऑटो मेन फेल्यूर पैनल। ठीक है दोस्तों, ये apfc का मतलब होता है हमारा ऑटो Power factor करेक्शन पैनल। ठीक है दोस्तों, और ये हमारा और अच्छे से हम लोग एक एक पैनल के बारे में हम लोग जान लेते हैं।
तो चलिए होता है डीजी।
दोस्तों अगर किसी भी पैनल के बारे में अगर फुल डिटेल की आपको वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपके लिए एक फुल वीडियो बना दूंगा उस पैनल के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं, ये जो हमारी, ये जो हमारी पावर ट्रांसफार्मर है, ये हमारा एक पावर ट्रांसफार्मर है। ठीक है दोस्तों, इससे जो हमारी सप्लाई आउटगोइंग से निकलती है वो हमारी सप्लाई आ जाती है HT panel में। ठीक है दोस्तों, HT panel में। अब HT panel से जो हमारी सप्लाई निकलती है वो हमारी फिर आ जाती है, ये हमारा ट्रांसफार्मर है, ये हमारा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, यहां से आती है। ये हमारा 11 केबी से 440 वोल्ट का है, ये हमारा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। यहां से जो सप्लाई निकलती है दोस्तों वो हमारी आ जाती है LT panel में। ठीक है, अब जो हमारी LT panel से जो हमारी सप्लाई निकलती है दोस्तों वो हमारे अलग-अलग पैनल्स को फीड करती है। जैसे कि हमारा, जैसे कि हम लोगों ने देखा, एक हमारा चला जाता है पीसीसी में, एक हमारा हो जाता है एमसीसी में, एक हमारा होता है apfc panel में, और एक हमारा होता है AMF panel में। ठीक है दोस्तों, अब ये जो हमारी Pcc panel है यहीं से हमारी फीड कर जाती है दोस्तों लोड के लिए। जो हमारे डीबीज लगे होते हैं, जो हमारी डीबी होती है उसमें फीड कर जाती है। ठीक है, ये mcc panel क्या होता है दोस्तों कि हमारे इंडस्ट्री में बहुत सारे मोटर होते हैं, उस सारे मोटर को एक एक स्टार्टर लगाने के बजाय एक ही पैनल में हम लोग सारे मोटर का कंट्रोल कनेक्ट कर देते हैं, वो हमारा होता है mcc panel. ठीक है दोस्तों, ये apfc panel क्या होता है दोस्तों, जो हमारे इंडस्ट्री में होते हैं, जो पावर फैक्टर होते हैं, पावर फैक्टर खराब होता है उसको ये apfc panel maintain करता है। ठीक है दोस्तों, ये ऑटो में भी मेंटेन करता है और मैनुअली भी मेंटेन करता है। ऑटो अगर करके हम इस पैनल को रख देंगे तो ये अपने आप जैसे हमारा पावर फैक्टर लो होएगा ये अपने आप उसको मेंटेन कर देगा, और मैनुअली होगा तो हम लोगों को मैनुअली जाके एक एक कैपेसिटर को ऑन करके मेंटेन करना पड़ता है। ठीक है दोस्तों, ये जो हमारा होता है AMF panel, ये हमारा एक तरह का चेंज ओवर भी बोल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या होता है, जो हमारी सप्लाई आ रही है इसको और अच्छे से समझ लेते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए ये हमारी जो सप्लाई आ रही है ये हमारी नॉर्मल सप्लाई है, ये हमारी नॉर्मल सप्लाई है, और इधर हमारी जो होती है दोस्तों वो हमारी डीजी की सप्लाई होती है, जो डीजी सेट से निकल के आता है। एक हमारा इधर ऐसा स्विच लगा होता है। जैसे ही हमारा नॉर्मल सप्लाई फेल होता है तो AMF panel से इंडिकेशन मिल जाता है डीजी को, कमांड देने लगता है कि डीजी स्टार्ट हो जाए। जैसे हमारा डीजी स्टार्ट हो जाता है दोस्तों, ये हमारी सप्लाई डीजी से हो जाती है। पूरी जो भी सप्लाई हम दिए रहेंगे डीजी को, वो डीजी से लोड कनेक्ट हो जाएगा।
फिर जैसे ही हमारा नॉर्मल सप्लाई आएगा, ये एमएफ पैनल में इंडिकेशन आएगा कि अब डीजी को बंद कर देना चाहिए। तो ये क्या करेगा दोस्तों, ये हमारे डीजी को ऑफ कर देगा, पावर सप्लाई को कट करेगा। कुछ टाइम के लिए डीजी अपने आप बिना लोड की चलेगी, उसके बाद से अपने आप बंद हो जाएगा। ये जो पैनल होता है दोस्तों, इसको हम लोग ऑटो और मैनुअली दोनों में ऑपरेट कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग देख लेते हैं कि ये जो हमारा डीजी सिंक्रोनस पैनल क्या होता है। ठीक है दोस्तों, तो जैसे हम लोग को हमारे इंडस्ट्री में जो होता है दोस्तों, ये हमारा एक डीजी है, ऐसे ही हमारा ये भी एक डीजी है। इधर एक से ज्यादा जहां डीजी होते हैं दोस्तों, वहां पे हमारा इंडस्ट्री में सिंक्रोनस पैनल का यूज करते हैं। ठीक है दोस्तों, ये हमारा एक ब्रेकर लगा है, ये हमारी सप्लाई एक, एक ही से कनेक्ट है, ये हमारी डीजी है। जैसे ही हमारी सप्लाई चली जाती है वैसे ही क्या करेगा दोस्तों, ये हमारी जो डीजी है वो ऑन हो जाएगी। ये हमारी एक डीजी ऑन होती है, फिर जैसे ही उस डीजी को पता लगता है सिंक्रोनस पैनल से कि एक डीजी से ये लोड कंप्लीट नहीं होएगा, तो वो कमांड देता है कि ये दूसरा डीजी भी ऑन हो जाए। ठीक है, तो जैसे ही हमारा दूसरा डीजी ऑन हो जाता है दोस्तों, ये दोनों डीजी मिलके लोड को डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। अगर ये दोनों डीजी से उस लोड डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता है तो ये फिर कमांड देता है कि आगे की डीजी को स्टार्ट करने के लिए। ठीक है दोस्तों, ये इसी के लिए हम लोग सिंक्रोनस पैनल का इस्तेमाल करते हैं कि हमारे जो डीजी होते हैं, एक से ज्यादा जो डीजी होते हैं हमारे इंडस्ट्री में, उसको लोड के हिसाब से कमांड देना कि हमारी कौन से डीजी पे कितना लोड चलना चाहिए, उसके हिसाब से ये सिंक्रोनस पैनल काम करता है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको किसी भी पैनल के बारे में फुल वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट में कमेंट करिएगा, मैं एक वीडियो बना दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो I hope कि आपको इस छोटे से वीडियो में जरूर कुछ सीखे होंगे। कुछ सीखे तो दोस्तों लाइक करके बताएं और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। ठीक है दोस्तों, thank you.